तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि मारुति इस साल नया Celerio Launch करने वाला है 2021 में। सो क्या हो गया इसके प्राइस, क्या हो गया उसके लॉन्च डेट एंड क्या क्या नए फीचर्स इस गाड़ी में आएंगे, ये सारी चीज़ों के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं इस Video में। तो इस Video को आप एंड तक देखते रहिए। सो इसके पहले वाली जो Celerio है वो 2012 में लॉन्च हुई थी एंड उसका एक फेसलिफ्ट मॉडल आया था जहां पर सिर्फ ग्रिल में चेंज किया था और वो 2017 में लॉन्च हुई थी। सो अभी आप जो रोड्स पे देखते हो वो सिर्फ अभी वो वाली गाड़ी रहेगी, बट अभी जो नई Celerio आ रही है वो उसका पूरा एक्सटीरियर चेंज हो गया और पूरा इंटीरियर भी चेंज होगा। सो, जैसे कि आप देख सकते हो अभी नई वाली जो Celerio है उसका जो लुक है वो काफ़ी हद तक मिनी एसयूवी टाइप कर लिया है जो अभी ट्रेंड चालू है। सो, इसके अंदर आपको ZXi variant में एक नया एलॉय का जो वेरिएंट है वो भी आपको देखने को मिल सकता है। अगर हम लोग इसके राइवल्स की बात करते हैं तो इसके राइवल टियागो, सेंट्रो, डेटसन गो जैसी गाड़ियाँ हैं। इंजन्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको इसमें वैगनआर जैसे दो ऑप्शंस अवेलेबल होंगे, एक वन लीटर में और एक 1.2 लीटर में। सो जो वन लीटर इंजन है वो आपको अराउंड 67 bhp दे देता है और 1.2 अराउंड 83 bhp दे देता है। डीजल वेरिएंट आपको इसमें नहीं मिलेगा और आपको पेट्रोल वेरिएंट वन लीटर और 1.2 लीटर में आपको manual transmission and automatic transmission ये दोनों चीज़ें मिलेंगी। सीएनजी की अगर हम लोग बात करते हैं तो फिर सीएनजी आपको सिर्फ वन लीटर में अवेलेबल होगा, 1.2 लीटर में अवेलेबल नहीं होगा जैसे कि वो वैगनआर में है। इंटीरियर से अगर हम लोग बात करते हैं तो फिर यहाँ पर आपको सेवन इंच डिस्प्ले देखने को मिल सकता है, इंफोटेनमेंट डिस्प्ले, स्टीयरिंग कंट्रोल्स मिलेंगे, रियर एसी वेंट्स भी मिल सकते हैं आपको, एप्पल कारप्ले, ऑटो एंड्रॉयड ये चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है। इसके जो राइवल्स है सेंट्रो एंड टियागो, इस गाड़ी में already rear AC vent, rear camera, automatic climate control ये सारे फीचर्स है। तो ये सारी चीज़ें आपको इस बार Celerio में भी देखने को मिल सकती है। अगर हम लोग सेफ्टी की बात करते हैं तो बेस वेरिएंट से ही आपको ABS, EBD ये स्टैंडर्ड मिलेंगे। इसके अलावा आपको रियर पार्किंग सेंसर भी बेस वेरिएंट से मिलेगा। एयरबैग की हम लोग बात करते हैं तो फिर लोअर वेरिएंट में आपको सिर्फ ड्राइवर एयरबैग मिलेगा एंड अगर आप V X I, Z X I के लिए जा रहे हो तो फिर आपको यहाँ पे डुअल एयरबैग मिलेंगे जो है कि है ड्राइवर एंड पैसेंजर के। अगर हम लोग सेफ्टी रेटिंग की बात करते हैं तो पिछली जो गाड़ी थी Celerio उसकी सेफ्टी रेटिंग टू थी। सो हम लोग आशा करते हैं कि इस बार मारुति ने Celerio के ऊपर काम करके उसको और थोड़ा सा सेफ बनाया होगा। सो, अगर अगर हम, हम लोग इसके प्राइस की बात करते हैं तो प्राइस इसका 4.5 लाख से स्टार्टिंग प्राइस बताया जा रहा है और लॉन्च डेट जो कि जुलाई में होने वाली थी बट अभी कुछ कारणों की वजह से वो अभी सितंबर में शिफ्ट कर दी गई है। सो वो सितंबर मिड में भी हो सकता है, सितंबर एंड में भी हो सकता है। एंड ये जो गाड़ी है आपको वैगनआर एंड स्विफ्ट दोनों के बीच वाला वेरिएंट रहेगा। सो वो वैगनआर से आपको थोड़ा सा कॉस्टली रहेगा बट स्विफ्ट से थोड़ा सा चीप रहेगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाला Video पसंद आया होगा। आपको ये इन्फॉर्मेटिव लगता है तो आप आपके फ्रेंड्स फैमिली में ये शेयर कर सकते हैं। एंड अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो आप इसको सब्सक्राइब कर ले क्योंकि और ऐसे बहुत सारे कंटेंट्स जगह जो आने वाले हैं।